फ्रेंड्स, shushmita cooking vlog में आप लोग का स्वागत है। आज हम आप लोगों के साथ ब्रेड पकौड़े की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। देखिए, एक छोटे कटोरी से हमने बेसन ऐड किया है, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च को हमने कूट कर ऐड किया हुआ है। नमक स्वाद अनुसार, बारीक कटे हुए धनिया पत्ते को ऐड करके थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके बेसन का घोल तैयार कर लेंगे। एक ही साथ ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो बेसन काफ़ी पतला हो जाएगा, जिससे पकौड़े बनाने में दिक्कत होगा। बेसन घुल चुका है। अब हम चटनी तैयार कर लेते हैं। धनिया पत्ता, मूंगफली, दो हरी मिर्च, लहसुन, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके चटनी तैयार कर लेते हैं। सरसों का तेल ऐड किए हैं। जीरा, हींग ऐड करेंगे, कढ़ी पत्ता। कुछ सेकंड भुनने के बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। धनिया पाउडर, थोड़ा पानी ऐड कर देते हैं जिससे मसाला जले ना। गरम मसाला, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, आमचूर पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, काश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। अच्छे से मसाले को लो फ्लेम पे भून लेंगे पाँच मिनट तक। देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है। बॉयल आलू का छिलका हमने उतार लिया है। आलू ऐड करेंगे, धनिया पत्ता ऐड करके अच्छे से आलू को मिक्स करेंगे और तीन से चार मिनट आलू को मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। देखिए आलू हमारा पक्का रेडी हो चुका है। यह ग्रीन चटनी हम ब्रेड में अच्छे से चम्मच से चारों तरफ लगा लेंगे। आलू को चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। दोनों ब्रेड में ग्रीन चटनी हमने अच्छे से लगा लिया है। इसको हाथों से, हल्के हाथों से दबा देंगे और बीच से कट कर देंगे।
इसको बेसन में डिप करेंगे। इधर तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। पकौड़े को तल लेंगे। थोड़ा थोड़ा ऊपर से तेल ऐड कर देते हैं, जिससे पकौड़े इस साइड से भी हल्का सा सेक जाए। अभी एक तरफ़ से सेक चुका है पकौड़ा, अब दूसरे साइड में पलट देते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी पकौड़ा बना है। इसी तरह से बचे हुए पकौड़े को भी हम फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोनों साइड से पकौड़े को अच्छे से सेक लेंगे। देखिए हमारा पकौड़ा रेडी हो चुका है। हम सर्व कर लेते हैं ग्रीन चटनी के साथ। आप लोग भी ट्राई करिए, बहुत कम समय में Bread pakora रेडी हो जाता है।